हो गया शगुन का परदा फाश आ गई है सबके सामने शगुन की सच्चाई जी हाँ बिल्कुल सही सुना आपने ये हैं मोहमति के रीसेंट एपिसोड में जैसे कि हमने देखा शगुन कुछ मीडिया रिपोर्टर्स को अपना इंटेव्यू देती है और वहीं संतोशी और मध देखा बिल्कुल ये कसम खाते हैं कि वह शगुन को अज सबकी सामने एक्समुल करके ही रहेंगे और अपने प्लान को सक्सस्सपल करने के लिए संतोशी सोशल वरकर्स को कहती है कि वह आज कुछ अवाद से नावाजेंगे होता कुछ यूँ है कि शगुन अपना अवार्ट लेने के लिए स्टेज पर जाती है और acceptance speech देती है और अपनी speech में वो कहती है कि उन्होंने हर एक लड़की का personally ध्यान रखा है और वैसे ही संतोशी स्टेज पर आ जाती है और शगुन को धक्का दे देती है संतोशी सब को ये बताती है कि शगुन ने नहीं बलके मिसिस खत्री ने ये लड़कियों की जाने बचाई है संतोशी फिर ये कहती है कि शगुन ये अवार्ट जूट बोलके नहीं जीत सकती ये देखते ही रमन अपनी मा को चुप रहने के लिए कहते है जिसमें संतोशी कहती है कि मिसिस खत्री ने कई sacrifices किये है शगुन जो अपनी बच्चों का खयाल नहीं रख सकती वो बला दूसरों के बच्चों का क्या खयाल रखेगी वैल शगुन को एक्सपोस करने के बाद अब ये देखना काफी इंट्रेस्टिंग होगा कि कौन देता है शगुन का साथ आपको क्या लगता है अपनी कॉमेंट्स नीचे दिए कॉमेंट बॉक्स में डालें और सब्सक्राइब करना ना भूले इस चैनल को